Hello everyone, welcome to Amrin's recipes. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ mutton pulao की रेसिपी, जिसे हम Gosht ka pulao भी कहते हैं। तो ये बहुत ही आसान डिश है, स्पेशली हमारी दावतों के लिए ये बहुत ही ईजीली बन जाती है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने चावल ले लिया है, ये लगभग आधा किलो चावल है, बासमती चावल मैंने यूज़ किया है। आधा किलो Gosht ले लिया है, इसे अच्छे से मैंने वॉश करके रख लिया है। साथ में एक कटोरी दही, ये लगभग डेढ़ सौ ग्राम दही है। पाँच टीस्पून मैंने यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। इसे आधा हम गलाने, Gosht गलाने के लिए यूज़ करेंगे। साथ में यहाँ पर मैंने गरम मसाले, ये सारे साबुत गरम मसाले यूज़ किए हैं। ये देखिए, एक मोटी इलायची, चार से पाँच छोटी इलायची, दालचीनी के टुकड़े, एक चक्री फूल, आ, काली मिर्च, लौंग और ये शाहजीरा। तो ये सारे मसाले हम साबुत इस्तेमाल करेंगे। साथ में मैंने यहाँ पर एक टीस्पून सौंफ और एक टीस्पून मैंने धनिया ले लिया है, इसे मैं क्रश कर लूँगी। और यहाँ पर मैंने हरी मिर्चें लिए हैं, पाँच से सात आप हरी मिर्चें चीर कर ले लीजिए। एक कटोरी मैंने धनिया और पुदीना ले लिया है। साथ में यहाँ पर मैंने प्याज ले ली है, चार से पाँच मीडियम प्याज हमें लेनी है, इसे मैंने स्लाइस कर लिए हैं। दो टमाटर ले लिए हैं, इसे भी मैंने चॉप करके रख लिया है। साथ में हम आलू भी डालेंगे, ये दो आलू है, इसे मैंने कट करके रख लिया है। तो सबसे पहले Gosht उबालने का प्रोसेस हम स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर कुकर में मैंने तीन से चार टीस्पून तेल डाल दिया है। और ये जो हमने मसाले, गरम मसाला लिया था, उसमें से एक एक पीस आप इसमें थोड़ा सा डाल दीजिए तेल में। और साथ में मैंने थोड़ी सी इसमें प्याज डाल दी है, ताकि Gosht का जो रॉ स्मेल होती है वो पूरी तरह से निकल जाती है। तो हमें थोड़ा सा इसमें गरम मसाला और प्याज और थोड़ा सा हम अदरक लहसुन का पेस्ट भी इसमें डालेंगे, ताकि इसका जो रॉ स्मेल है वो ख़त्म हो जाए। देखिए, एक टीस्पून मैंने जो पाँच टीस्पून अदरक लहसुन के पेस्ट लिए थे, उसमें से एक टीस्पून मैंने यहाँ पर कुकर में डाल दिया है। इसे अच्छी तरह से आप भून लीजिए। अब ये जो Gosht हमने रखा था यहाँ पर, ये हम इसमें ऐड कर लेंगे और अच्छी तरह से पहले आप इसे भून लीजिए, ताकि सारा जो मसाले हैं वो उसमें लग जाए। अब मैं यहाँ पर एक टीस्पून नमक ऐड कर रही हूँ। फिर से अच्छी तरह से आप इसे मिक्स कर लीजिए। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे पानी। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ ग्लास पानी डाल दिया है।
देखिए यहाँ पर डेढ़ ग्लास पानी अब मैंने ऐड कर लिया है। आप चाहे तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं, अपने कुकर के साइज़ के हिसाब से आप थोड़ा कम ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं पानी को। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ ग्लास पानी डाल दिया है और यहाँ पर कुकर का ढक्कन लगाकर मैं इसे चार से पाँच सीटी तक पकने के लिए छोड़ दूँगी। तो जब तक हमारा Gosht गलता है, हम जो पुलाव है उसे बघारने की तैयारी कर लेते हैं। मैंने एक बर्तन में पहले ही तेल डाल के रखा था, ये लगभग एक कटोरी मैंने पूरा तेल डाल दिया है। साथ में ये जो मैंने खड़े गरम मसाले इस्तेमाल किए थे वो इसमें हम डाल देंगे। तो देखिए तेल में सबसे पहले हम गरम मसाले डाल देंगे ताकि जो इसका फ्लेवर है पूरी तरह से तेल में उतर आए। अब इसके साथ ही मैं अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर लूँगी। इसे अच्छी तरह से आप भून लीजिए। देखिए अच्छी तरह से आप इसे भून लीजिए। तो गरम मसाला और अदरक लहसुन हम पहले ऐड करेंगे ताकि तेल में ये अच्छी तरह से इसके फ्लेवर्स छोड़ दे। अब मैं यहाँ पर ऐड करूँगी प्याज। तो बेसिकली हमें यहाँ पर प्याज बिरिश्ता नहीं करना है, इसलिए मैंने प्याज को पहले ऐड नहीं किया है। तो इस पुलाव में हम प्याज को हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक ही तलेंगे, इसलिए मैंने ये अदरक लहसुन और गरम मसाले के बाद ऐड किया है। तो इसे हमें अच्छी तरह से प्याज को भी इसमें भून लेना है। तो देखिए जैसे ही ये सॉफ्ट होने लगे और लाइट ब्राउन इसमें थोड़ा सा शेड आ जाए तो हम बाकी के मसाले इसमें ऐड कर लेंगे। इसे तीन से चार मिनट तक आप अच्छी तरह से भून लीजिए प्याज को। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे टमाटर। तो ये जो दो कटे टमाटर थे वो हमने इसमें ऐड कर लिए हैं। इसे भी भून लीजिए अच्छी तरह से। अब ये जो हरी मिर्चें और धनिया और पुदीना था ये भी हमने इसमें ऐड कर लिया है। हरी मिर्चें को आप बीच में से स्प्लिट स्लिट कर लीजिए। आप चाहे तो इसे पीस के भी डाल सकते हैं। अब अच्छी तरह से इसे भी भून लीजिए। और ये जो धनिया और सौंफ का मैंने क्रश कर लिया था, आप थोड़ा सा इसे दरदरा मिक्सर में पीस लीजिए और ये भी इसमें ऐड कर लीजिए। अब डालेंगे हम इसमें दही। तो ये कटोरी जो दही हमने लिया था ये भी हम इसमें ऐड कर लेंगे और अच्छी तरह से इसे भून लेंगे। तो देखिए मसाला बिल्कुल बन के रेडी हो रहा है हमारा। तब तक हमारा जो Gosht गलने हमने रखा था वो भी हो चुका है।
तो देखिए मैंने मीडियम आंच पर ही रखा था, ऊपर तेल छूटने लगा है, इसका मतलब है कि मसाला बिल्कुल रेडी है। अब ये जो Gosht गल के रेडी हो चुका था ये भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। तो इसका जो स्टॉक है वो हम नहीं डालेंगे अभी, सिर्फ Gosht डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मसालों में भून लेंगे। तो देखिए चार से पाँच सीटी में Gosht बिल्कुल अच्छी तरह से गल जाता है। आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए, स्टॉक आप इसे बाद में डालिए। अब आलू जो थे मैंने थोड़े से तल के इसमें रखे हुए थे, तो ये भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। तो पुलाव में आलू का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है, आप इसे ज़रूर डालें। हल्का सा इसे पहले ही तेल में तल दीजिए, सारे मसाले तलने से पहले, और इसमें बाद में ऐड कर लीजिए। अब देखिए ये मैंने चार से पाँच मिनट तक अच्छे से भून लिया था। अब मैं यहाँ पर जो चावल धो के रखे थे चावल भी डाल दूँगी। अब अच्छे से आप इसे सब चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। तो अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब ये जो स्टॉक हमारा जो Gosht गलने के टाइम पे जब स्टॉक बच जाता है तो ये स्टॉक अभी हमें इसमें डाल देना है और साथ में हम थोड़ा पानी भी डालेंगे। देखिए ये आप अपने हिसाब से, जैसे चावल के लिए हमें पानी लगता है, मैंने स्टॉक के साथ एक ग्लास और इसमें पानी डाल दिया है। तो बहुत ज़्यादा पानी ना डालें वरना ये बिल्कुल चिपचिपे बन जाएंगे। तो देखिए इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए पानी डालने के बाद, और एंड में हम डालेंगे इसमें नमक। तो नमक मैं यहाँ पर दो टीस्पून डाल रही हूँ, अपने टेस्ट के हिसाब से आप डालें क्योंकि Gosht गलने में भी हमने नमक डाला हुआ था। तो अच्छी तरह से देखिए इसे अब फिर से एक बार मिक्स कर लीजिए और हम पहले बड़े आंच पर इसे पकने के लिए छोड़ देंगे जब तक इसे अच्छी तरह से बॉईल ना आ जाए। तो देखिए चार से पाँच मिनट में इसे अच्छी तरह से बॉईल आना शुरू हो गया है। तो देखिए पाँच मिनट और मैंने रख दिया था, तो लगभग दस मिनट के बाद पानी पूरा सा ड्राई हो चुका है। अब जैसे ही पानी बिल्कुल रिड्यूस हो गया है, देखिए चावल भी दिखने लगे हैं, तो हम इसे ढक कर अब धीमी आंच पर दस से पंद्रह मिनट तक दम पे पकाएंगे जब तक इसका पानी पूरी तरह से एवॉपरेट ना हो जाए। तो देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब मैं ढक्कन हटाकर देख लूँगी। देखिए पूरी तरह से बन गया है, रेडी हो चुका है। चावल भी बिल्कुल देखिए खुले बन गए हैं और पानी बिल्कुल एवॉपरेट हो चुका है।
तो अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा mutton pulao बिल्कुल बनके रेडी है। चावल भी बिल्कुल खिले खिले बने हैं। इसे आप सैलेड के साथ या रायते के साथ सर्व करें। बहुत आसान रेसिपी है, इसे आप ज़रूर घर पे ट्राई करें। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।